नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर करने वाला हूँ। एक ऐसे इंसान की जो बिल्कुल गरीब विलेज में रहता था, वो एक दिन के अंदर 130 करोड़ रुपए के आसपास कमा लेता है। उसी के साथ-साथ राकेश झुनझुनवाला जी ने भी काफ़ी सारी स्टडीज पब्लिश करी है, उन्होंने अपनी बुक भी लिखी है। उससे भी कुछ चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा जिससे आपको पता चलेगा कि भाई आप एकदम से करोड़पति तो बन सकते हो शेयर बाजार से, लेकिन उसी के साथ-साथ आपको बैलेंस कैसे रहना है। तो ये जो स्टडी मैंने करी है रिसेंटली, ये रात में करी है, रात के 4 बज रहे हैं, आपके साथ मैं डायरेक्टली वीडियो शेयर कर रहा हूँ। आपको पता है ये जो कॉन्सेप्ट है हमारा, यहाँ पे कोई भी कट नहीं होता, कोई भी एडिट नहीं होता। तो जो चीज़ मैं सीखता हूँ एवरीडे आपके साथ शेयर करता रहता हूँ और ये काफ़ी मोटिवेशनल होने वाली है अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना अगर आपको ऐसी डेडिकेशन पसंद आती है या फिर आप इस चैनल से कुछ भी नया सीखते हो। कमेंट करके जाना कोई क्वेश्चन होता है, या फिर अगर आपके पास कोई कमेंट नहीं है तो जय हिंद छोड़ोगे तो हेल्प मिलेगी इस चैनल को ग्रो करने में और मुझे भी काफी अच्छा लगेगा। वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो के अंदर सबसे पहले आती है जी बिजनेस। जी बिजनेस के ऊपर आपको पता है कि भाई काफी सारी कॉल्स चलती थी, एक्सपर्ट बैठते थे, वो आकर के अपना एक्सपर्ट ओपिनियन देते थे। इसी तरीके का एक दिन है, 2018 का टाइम है और एक कॉल आती है जी बिजनेस पे कि सर मेरे पास एक क्वेश्चन है। वो बोलते हैं हाँ जी सर बताइए क्या क्वेश्चन है आपके पास। वो कहते हैं कि सर मैं एक गांव में रहता हूँ, मेरे जो दादाजी हैं वो लास्ट 10 साल से पैरालाइज हो चुके थे और उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही थी। मैं उनको शहर लेकर के आया और इस वहाँ पे इलाज किया और now he is feeling better. तो वो बोलते हैं बहुत अच्छी बात है। वो बोलते हैं लेकिन जो क्वेश्चन है वो ये है कि जो मेरे दादाजी हैं उन्होंने कुछ शेयर्स खरीदे थे आज से काफ़ी साल पहले, 10-20 साल पहले, नाइनटीन नाइंटीज़ के आसपास एमआरएफ के, और इस समय पे वो फिजिकल कॉपी के अंदर हैं, तो क्या मैं इनको बेच सकता हूं या फिर नहीं? वो कहते हैं डेफिनेटली सर आप इनको बेच सकते हो, आप यहाँ पे मतलब बेच तो नहीं सकते, ट्रेड तो नहीं कर सकते, लेकिन डेफिनेटली डीमैट अकाउंट आप खुलवाओगे और इसको डीमैट अकाउंट में कन्वर्ट कराओगे तो डेफिनेटली आप इसको फिर जाकर के बेच पाओगे, ट्रेड नहीं कर सकते इस समय पे। तो वो बोलता है ठीक है सर ये कैसे कराना है, वो उसको ओवरऑल प्रोसीजर बताते हैं। उसके बाद क्या होता है ये सुनने वाली बात है। वो बोलते हैं सर मेरे जो शेयर है इस समय पे जो मेरे दादाजी ने मुझे दिया है वो 20,000 शेयर है और वो है एमआरएफ के। तो जो वहाँ पे बंदा बैठा हुआ है जी बिजनेस के ऊपर, उसको अपना सर के ऊपर ऐसे हाथ रखता है और वो you know देखता है प्राइस उस समय पे क्या चल रहा है। चौसठ हजार पाँच सौ रुपए के आसपास का उसका प्राइस चल रहा था। वो बताता है उन्हें कि सर जो आपके दादाजी की स्टॉक की कीमत है 20,000, काफ़ी अच्छा काम कर रहा है ये स्टॉक, काफ़ी अच्छे तरीके से कंपनी ने ग्रो करा है और इस समय पे जो आपके ओवरऑल पैसे बन रहे हैं जो आपको समझ में आना चाहिए वो है 130 करोड़ रुपए के आसपास। तो आप इस समय पे 130 करोड़ रुपए के मालिक हो और जब आप जाओगे तो आप इस बात का ध्यान रखना कि आपके अकाउंट के अंदर सही है और आपके अकाउंट के अंदर ये पूरा पूरा पैसा आ जाए। अब आप ये सोचो कि एक ऐसा दादा है जिसने कभी खरीदा होगा एक स्टॉक शेयर या 10-20 हजार शेयर you know MRF के, तो उस समय पे 2-3 रुपए के आसपास के वो शेयर मिल रहे होंगे और आज की डेट में 130 करोड़ रुपए कमा लिए हैं उन्होंने और बाय लक ही कमाए हैं, मैं ये बोलूंगा, क्योंकि उनके साथ जो भी you know घटना घटी वो तो किसी को नहीं पता था, वो शेयर्स पड़े रहे क्योंकि फिजिकल कॉपी में था, डीमैट में होता तो डेफिनेटली बेच देते आज के लोग, लेकिन फिजिकल कॉपी में था, किसी को पता नहीं था, किसी का ध्यान नहीं किया, तो यहाँ तक पैसे बन गए।
तो इससे एक चीज़ तो प्रूव हो गई भाई कि Long Term Investing में बहुत पैसा बन सकता है, करोड़ों रुपए बन सकता है अगर आप बीस बीस बाईस बाईस साल के लिए छोड़ सकते हो चीज़ों को खरीद करके। और हमें ये भी पता है, इसका अगर मैं नेगेटिव साइड बताने की छोटी सी कोशिश करूँ, I know आप बहुत खुश हो गए ये सारी चीज़ें सुन के, आपको नेगेटिव साइड सुनने की जरूरत नहीं होगी, आप नहीं चाहते होगे, लेकिन बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां भी फेल हो गई हैं, तो आपका पैसा जीरो भी हो सकता है शेयर बाजार में। तो ये एक रिस्क होता है, ये आपको समझना पड़ेगा। राकेश झुनझुनवाला जी जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं, आपने काफ़ी सारे you know media interview सुने होंगे, शायद बिग बुल कहते हैं इस समय पे उनको, लेट राकेश झुनझुनवाला जी अब तो हमारे बीच नहीं रहे वो। उनका भी एक इंटरव्यू हुआ, उन्होंने बोला क्या मैंने आज की जनरेशन के हिसाब से बहुत पैसा कमाया, बहुत करोड़ों रुपए कमाए, लेकिन जो मेरा मेजर पैसा बना वो बना 1989 से लेकर के 1992 के बीच में, उसके बाद 2003 से लेकर के 2007 के बीच में, जो उनकी नेट नेट वेल्थ उन्होंने क्रिएट करी, नेटवर्थ जो था उनका, उसका 80% पैसा उन्होंने सिर्फ और सिर्फ इतने टाइम फ्रेम के अंदर कमाया है। अब ये समझो राकेश झुनझुनवाला जी जो आप कह सकते हो बिग बुल, जिनके पास शायद अंदर की चीजें भी पता थी उन्हें, उन्हें बाहर की चीजें भी पता थी, ट्रेडिंग भी करी, इन्वेस्टिंग भी करी, लेकिन उन्होंने कितने साल में पैसा कमाया? उन्होंने इस दोनों के दोनों टेन्योर के बीच में पांच साल कोई पैसा नहीं कमाया, ठीक है। और ये एक मेजर इशू है एक नॉर्मल इन्वेस्टर के साथ और एक आप कह सकते हो विजनरी इंसान के साथ। यहाँ पे एक और टर्म आएगी जिसको हम कह सकते हैं सर्वाइवर बायस, कि भाई जो सर्वाइवर कर गया उसको आपको देखने को मिल गया, अब उसकी आपने कहानी सुन ली इस समय पे। लेकिन इसके बीच में ना जाने कितने करोड़ों लोग होंगे, ना जाने कितने दादा होंगे जिन्होंने शेयर खरीदे होंगे उनके नहीं चले, ना जाने कितने झुनझुनवाला जी होंगे जिन्होंने टाइटन में पैसा लगाया लेकिन जल्दी निकाल दिया, उन्होंने वो टाइटन के पूरी रैली नहीं ली। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो आपको सीखनी चाहिए, जो स्टडी से मेरे को सीखने को मिली कि कुछ गलतियां जो ज़्यादातर लोग करते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहली गलती, stock market में आज तक लास्ट पंद्रह साल के अंदर मैक्सिमम पैसा कितने दिनों में बना होगा? सिर्फ और सिर्फ अगर आप डे वाइज कैलकुलेट करोगे तो वो सिर्फ और सिर्फ आठ महीने आते हैं। मतलब एक साल के अंदर सिर्फ और सिर्फ दस से बारह दिन ऐसे होते हैं जहाँ पे मैक्सिमम पैसा बनेगा। मैक्सिमम पैसे से क्या मतलब है? एक दिन में stock market चार परसेंट दस परसेंट बढ़ गई, this is called maximum money in one day, right. अगर आप इंडेक्स के लेवल पे देखोगे तो ये बहुत बड़ा पैसा है। और वो दस परसेंट बढ़ने के बाद दस महीने कंसोलिडेट करेगा, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, तो वो सारी चीजों को मिला करके बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो मैक्सिमम पैसा बना है आठ महीने में, अगर आप पंद्रह साल का डेटा उठा करके देखोगे तो। पहली चीज हो गई ये। दूसरी चीज, अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो पास्ट के you know returns को देख करके तो नहीं हो पाएगा। तो आपको हमेशा ये देखना है जहां पर भी आप इन्वेस्ट कर रहे हो, चाहे आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, चाहे आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो, कि भाई आने वाले टाइम पे क्या चीजें हो सकती हैं, क्या ये वाला सेक्टर जिसने ऑलरेडी इतनी रैली दे चुकी है क्या ये आगे भी दे सकता है।
क्या ये सेक्टर 15 साल तक दे सकता है? मैं कह रहा हूँ 15 साल में 3-4 साल ना चले, कोई बात नहीं। जैसे झुनझुनवाला जी ने बोला कि भाई मेरा पैसा 5 साल तक नहीं बना, तो क्या मैं बेकार हो गया था जिसने इतना पैसा बनाया? नहीं, उनका टाइम नहीं था, उन्होंने जिसमें करा नहीं चला, फाइन, नहीं चलता। तो आपको हमेशा ये देखना है क्या ये आने वाले 15 साल 10 साल तक चल सकता है, अगर हाँ तो आप वहां पे इन्वेस्टेड रह सकते हो। सेकंड चीज आपको ये देखनी है कि भाई हिस्ट्री में क्या गलतियां लोगों ने करी वो मुझे नहीं करनी। जैसे बुल रन में पैसा बनता है, बिल्कुल बनता है। बुल रन में इन्वेस्ट करने के बाद पैसा घटता है ज्यादातर लोगों का, बिल्कुल घटता है, बिकॉज एंट्री लेट होती है। क्या अगर कोई इंसान 15 साल रुक जाए तो क्या वो उसी लेवल पे रहेगा, उसका पैसा नहीं बनेगा? नहीं, उसका पैसा बनेगा। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, आप दिल से जानते हो आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, आप एक डेडिकेशन इंसान हो जिसको पता है कि भाई मैं टिका रहूंगा 15 साल तक, तो आप आज भी 1 करोड़ के स्टॉक खरीद सकते हो, आप कल भी 1 करोड़ के खरीद सकते हो, क्योंकि 15 साल के बाद ना किसी को नहीं पता था कि भाई ये जो कोविड से पहले इंडेक्स 7-8 हजार पे चल रहा था, आज 22,000 पे हो जाएगा। 3 गुना इंडेक्स हमारा बढ़ चुका है लास्ट 3 से 4 साल में। कोई एज्यूम कर सकता था? नहीं। हम लोगों को शायद उस समय पे 10,000 पे भी ओवर वैल्यू लगता, 12 पे भी लगता, लेकिन अगर किसी को 15 साल के लिए लेना था 7,000 पे, तो उसने क्या बोलना था? उसने बोलना था भाई आज नहीं चलेगा, कल चलेगा, कल नहीं चलेगा, परसों चलेगा, ठीक है। तो जब हम बात करते हैं ना 15 साल की, तो 15 साल के अंदर आप ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा 2-4% ऊपर बनेंगे, 2-4% नीचे बनेंगे, लेकिन आप डेफिनेटली ये चीज़ कर सकते हो। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप ले सकते हो। थर्ड और फोर्थ आप जो भी इसे कैलकुलेट कर लो, जो भी काउंट कर लो, मैं तो भूल गया काउंट। तो बाय एंड फॉरगेट नहीं एग्जिस्ट करता आज की दुनिया में। देखो काफी सारे म्यूचुअल फंड हैं जो कि पैसिव म्यूचुअल फंड होते हैं। पैसिव म्यूचुअल फंड कौन से होते हैं? जो मिमिक करने की कोशिश करते हैं इंडेक्स को, मतलब इंडेक्स को कॉपी करने की कोशिश करते हैं। ट्रैकिंग एरर आता है थोड़ा सा कि इंडेक्स मान लो 10% बढ़ा तो वो हो सकता है 9.5% बढ़े या 11.5% बढ़े, इतना हो सकता है। ट्रैकिंग एरर इसको हम क्या कंसिडर करते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं होता। ये होता है पैसिव फंड, ठीक है। काफी सारे एक्टिव म्यूचुअल फंड होते हैं जो कि पैसिव म्यूचुअल फंड की तरह काम करते हैं। लेट सपोज एक लार्ज कैप का म्यूचुअल फंड है, आप उसके स्टॉक उठा के देखते हो और टॉप 10 स्टॉक के अंदर उसने एयूएम का 40% लगाया और वो जो 4 5 10 कंपनियां हैं वो इंडेक्स की कंपनी है। तो क्या वो fund manager एक्टिव हुआ या वो पैसिव हुआ? भाई वो तो पैसिव हुआ। क्यों? उसने निफ्टी 50 की दस कम, 5 कंपनियों के अंदर में इतना सारा पैसा लगा दिया, तो पैसिव हुआ ना, वो एक्टिव मैनेजर नहीं हुआ। तो जब आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो हमेशा कोशिश करो एक्टिव fund manager में करो, क्योंकि पैसिव का टाइम था आज से 5 से 7 साल 8 साल पहले, जिसके बाद जिस वजह से इंडेक्स के बारे में सबने बहुत सारी बातें करी। जब मार्केट गिरती है तो जो पैसिव फंड्स होते हैं जैसे निफ्टी 50 हो गया, निफ्टी 250 हो गया, ये ज्यादा गिरते हैं और ये रिकवर भी नहीं कर पाते, क्योंकि ये बेस है, आप ये समझो ये टॉप कंपनीज है। वहीं पे अगर आप एक्टिव fund manager के साथ जाते हो तो शॉर्ट टर्म में वो आपके पैसे को गिरने से बचा सकता है, अगर वो इंटेलिजेंट है तो। डेफिनेटली ये कंसिडर आपको करना पड़ेगा। तो इसी वजह से आपको एक्टिव के साथ जाना है अगले 10 से 12 साल के लिए। इंडेक्स को अगर आप अवॉइड करना चाहो तो डेफिनेटली कर सकते हो। और ये आप और, और एक इंपॉर्टेंट चीज इन सबसे भी ज्यादा कि एक होता है ना, एक स्ट्रेटेजी होती है बाय ऑन डिप्स। एक बहुत अच्छे म्यूचुअल फंड एडवाइजर नहीं fund manager थे, वो थे हमारे यूटीआई वाले। वो कहते थे कि भाई मेरे पास बहुत कॉल्स आई, क्योंकि उस समय पे 2003-4 की बात हो रही थी कि भाई मेरे पास बहुत कॉल्स आई कि मैं इन्वेस्ट कर दूं कि बाय ऑन डिस बाय ऑन डिप्स करूंगा। उन्होंने बोला हाँ भाई करो करो बिल्कुल करो। अब आज के डेट में शायद आप लोग इंटेलिजेंट हो, मैं कहता हूँ 100 लोग हैं 10 तो इंटेलिजेंट होंगे डेफिनेटली। वो सोचते होंगे सभी इंटेलिजेंट है बट सब नहीं होते। तो ये 10 लोग आप लोगों के लिए नहीं है, ये एक नॉर्मल लोगों के लिए। तो क्या हुआ उस समय पे कि वो कहते थे बाय ऑन डिप्स। तो जब वो बाय ऑन डिप्स की बात करते थे, जब मार्केट 10% गिरती थी, वो कहते थे 15% गिर जाए तो मैं खरीदूंगा। वो 15% नहीं गिरती, वो रिकवर कर जाती। वहीं पे जब दोबारा 10% गिरती, वो 10% पे खरीदते, मार्केट 15% गिर जाती। तो बाय ऑन डिप्स एकदम स्ट्रेटेजिकली काम नहीं कर पाता ज्यादातर लोगों के लिए, लोग डर जाते हैं इन्वेस्ट करने से पहले। तो बाय ऑन डिप्स डेफिनेटली करना चाहिए। धीरे धीरे जैसे 10% गिरे, अगर आपके पास 10,000 रुपए हैं तो 5,000 डाल दो, फिर 10% गिरे तो 5,000 डाल दो। इस तरीके से धीरे धीरे करके काम होगा। डेफिनेटली इसमें टाइम लगेगा, स्ट्रैटेजी लगेगी, मन पे कंट्रोल चाहिए, क्योंकि 10 के बाद 20% गिरा फिर 10% फिर गिर सकता है, उस समय पे क्या करोगे। तो ये सारी चीजें आप जब कवर कर लोगे ना तो आप करोड़पति बन सकते हो, तब आप you know काफी पैसा छाप सकते हो और तभी आपके जो रिटर्न है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनेंगे। ये मेरी आज की लर्निंग थी कि ये नॉर्मली इन्वेस्टर रिलेटेड लर्निंग थी, जो आपके और मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर क्या बिहेव करते हैं, कैसे होते हैं, उसके ऊपर मेन लर्निंग थी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.